नालागड पुलीस ने माइनिंग माफिया पर की बड़ी कारवाई पुलीस में जिडी वाला से पकड़े एक जेसीबी मशीन वदो टिपपर पर पुलीस ने किया मामला दर्ज जान शुरू खनन माफिया में पुलीस की कारेवाही के बाद मचा हडकंप जिला पुलीस बद्दी द्वारा पहले एक विडियो वाइरल होने के बाद दून से विधायक वसरकार में सीपीएस रामकुमार चौधरी की पतनी के एक जेसीबी और एक टिपपर माइनिंग एक्ट के अनुसार 75,000 रुपे जिर्माना लगाया गया और उसके बाद अब नालागड में भी पुलीस ने खननन माफिया पर बड़ी कारवाई की है जिसको लेकर खननन माफिया में हरकंप मचा हुआ है पुलीस ने गुप्त सूचना के आधार पर कारवाई करते हुए जिडिवाला में एक जगह अवैद खनन कर रहे जे सी बी मचीन एवं दो टिपरों को मौके से पड़ा है फिलहाल पुलीस का कहना है कि पुलीस माइनिंग एक्ट कितरू कारवाई करेगी और जहां भी वह मीनिंग होगी उस पर पुलीस की पैनी नजर रहेगी और अवैद माइनिंग करने वालों को किसी भी सूरत में बकसा नहीं जाएगा चाहे वह कोई भी हो इस बारे में मीडिया से बात चीत करते हुए ठाना प्रभारी नालागड राकेश रॉय ने बताया कि स्पी बद्दी के नेतरित्व में पुलीस ने सुबह सुबह जड़ी वाला में रेड मारकर वहां पर अवैद खनन कर रहे एक जेसी बी मशीन और दो टिपरों को मौके स से पकड़ा है उन्होंने कहा कि पुलीस माइनिंग एक्ट के माध्यम से आगामी कारवाई करेगी पहले तो हम जो बद्दी कुम में बद्दी पुलीस है वो एस्पी साफ के नेतरताओं में और क्या देशनों शार हम इस समय समय पर कारवाई कर रहे हैं पहले तो हम जो बद्दी कुम में बद्दी पुलीस है वो एस्पी साफ के नेतरताओं में और क्या देशनों शार हम इस समय समय पर कारवाई कर रहे हैं और हम प्रतिबद है कि माइनिंग को जितना रोका जा सकता इसको रोकेंगा जितनी कारवाई हो तो हर संबाव करेंगे हैं तो हम जो बद्दी कुम में बद्दी पुलीस है वो एस्पी साफ के नेतरताओं में और क्या देशनों शार हम इस समय समय पर कारवाई कर रहे हैं और हम प्रतिबद है कि माइनिंग को जितना रोका जा सकता इसको रोकेंगा जितनी कारवाई हो जो हर संबाव का प्रतिबद है कि माइनिंग को जितना रोका जा सकता सको रोकेंगा और जितनी कारवाई हो जो संभाव करेंगे सब्सक्राइब करेंगे लिए और इसमें जेसी वे और दो टिपर कपजा में लिया है और इसमें जो है माइनिंग अटके